तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें सूजी का मिक्सचर बनाना होगा। तो यहाँ पे मैंने ले ली है एक कप सूजी और उसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक या स्वाद के अनुसार आप इसमें नमक ऐड कर लीजिए और हम इसमें ऐड करेंगे दही। देखिए, जितनी हम सूजी का इस्तेमाल करेंगे उतनी ही हमें दही लेनी है। तो यहाँ पे मैंने एक कप सूजी का यूज़ किया है, उसके अकॉर्डिंग मैंने एक कप दही का यहाँ पर इस्तेमाल किया है। तो सबसे पहले इन तीनों चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से हम मिला लेते हैं और अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे ताकि जो हमारी सूजी है वो फूल कर अच्छी तरह से तैयार हो जाए। सो अब हमने इसे मिक्स कर लिया और इसे हम रेस्ट करने के लिए पाँच मिनट कवर करके छोड़ देते हैं। पाँच मिनट के बाद आप देखेंगे हमारा जो ये सूजी का मिक्सचर है ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अब इस रेसिपी की सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि सूजी का जो मिक्सचर होता है कभी भी स्मूथ नहीं होता। तो उसे स्मूथ बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक मिक्सर जार लिया है और जो दही और सूजी का हमने मिक्सचर बनाया था वो सारा हम इस मिक्सर जार में डाल देंगे। सो मैं ये सारा मिक्सचर ऐड कर लेती हूँ इसमें पहले। और जब हमने दही और सूजी का मिक्सचर बनाया था उस स्टेज पर हमने पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया था। सो अब जब हम इसे मिक्सर जार में डालेंगे ताकि वो अच्छी तरह से स्मूथ हो पाए, मैं यहाँ पे वन फोर्थ कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ, या आप चाहें तो सात से आठ बड़े चम्मच आप पानी का यूज़ में कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं वन फोर्थ कप पानी ऐड कर लेती हूँ इसमें, ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना। और अब हम इसका ढक्कन लगाकर कम से कम दो मिनट तक इसे अच्छी तरह से मिक्सी करेंगे ताकि ये बहुत अच्छी तरह से स्मूथ हो जाए। इसका स्मूथ होना मिक्सचर का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर मैं आपको बाउल में डाल के दिखा रही हूँ, देखिए बिल्कुल नहीं लग रहा कि ये सूजी का मिक्सचर है, बहुत अच्छी तरह से ये पिस कर तैयार हो चुका है। तो अब हम आते हैं स्टफिंग की ओर। स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ का प्याज जो बिल्कुल बारीक कटा हुआ है, आधी शिमला मिर्च छोटी जिसे भी मैंने बिल्कुल बारीक टुकड़ों में काट लिया है, तीन से चार प्रोसेस चीज़ क्यूब्स का मैंने इस्तेमाल किया है, रूम टेम्परेचर पे थी, इन्हें मैंने कद्दूकस करके रेडी कर लिया है। यहाँ पे मैंने बटर का यूज़ किया, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर लीजिए। मटर ले लिए हैं फ्रोज़न वन कप, फ्रेश मटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, बट अगर फ्रेश मटर हो तो उन्हें उबाल कर इस्तेमाल कीजिएगा। सूखे मसालों में हम लेंगे नमक, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में हम थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे, या आप रिफाइंड ऑयल ऐड कर लीजिए, बिल्कुल दो बड़े चम्मच, ज़्यादा ऐड नहीं करना इसमें ऑयल। और उसके बाद जैसे ही हमारा बटर थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा, हमने जितनी चीज़ें ले ली थी अब हम उसमें ऐड करना शुरू करेंगे। बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, मटर, आप चाहें तो काफ़ी स्पाइसी पसंद करते हैं तो बारीक कटी हुई हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। और इन्हें हमें हाई फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक भुनना है। जब तीन से चार मिनट हो जाएंगे फिर गैस का फ्लेम हम लो रख लो कर देंगे और इसे थोड़ी देर पकने देंगे। और हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और इसे भी मिक्स कर लेते हैं।
आप चाहें तो इसे कवर करके पका लीजिए ताकि मटर थोड़े से जल्दी से पक जाएँ। आप बॉयल मटर का यूज़ करेंगे तो ये काफ़ी जल्दी हो जाएगा प्रोसेस। अब इसके बाद जब ये अच्छी तरह से आप देखें कि हमारा मटर और मिक्सचर रेडी हो चुका है, गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर दीजिए। ये ज़रूरी है, यहाँ पे आपको गैस का फ्लेम बंद करना है। और गैस का फ्लेम बंद करने के बाद जो हमने प्रोसेस चीज़ क्यूब्स को कद्दूकस करके लिया था, अब हम वो इसमें डालेंगे। देखिए कढ़ाई हमारी काफ़ी गर्म है, जैसे ही आप इसमें चीज़ डालेंगे चीज़ मेल्ट होना शुरू हो जाएगी, इसलिए यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑन मत रखिएगा और इसे दो मिनट अच्छी तरह से मिलाइएगा। ये देखिए हमारी चीज़ अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है और हमारा मटर और चीज़ का मिक्सचर बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक साइड में रख लेते हैं और अब हम आते हैं sooji की रोटी की तरफ। तो sooji की रोटी बनाने के लिए एक हमने तवा गरम कर लिया है। तवा बहुत ज़्यादा गरम मत कीजिएगा, मीडियम फ्लेम पर इसे गरम कीजिएगा। और एक कलछी भरकर हम इसमें मिक्सचर का डालेंगे, ये देखिए, और इस तरह से इसे फैलाएंगे। बिल्कुल गैस का फ्लेम इस वक्त बिल्कुल लो या मीडियम रखिएगा, हाई फ्लेम पर इसे मत पकाइएगा, मीडियम फ्लेम पर आप इसे डालिएगा। और एक मिनट में आप देखेंगे sooji की ये रोटी है ये बनकर तैयार हो जाएगी। आप अभी देख पा रहे होंगे ये ऊपर से पक चुकी है, तो अभी इसे नहीं छेड़ना, पहले एक मिनट नीचे वाली लेयर को क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने देंगे। एक मिनट के बाद थोड़ी देर में आप खुद ही देखेंगे ये हमारे तवे को या कढ़ाई जिसमें भी आप इसे बना रहे हैं वो इसे छोड़ देगा बर्तन को। तो अब हम इसे टर्न कर लेते हैं और नीचे साइड पे लाइटिश गोल्डन ब्राउन स्पॉट्स आ चुके हैं। अब दोनों साइड से हम इसे इसी तरह से पकाएंगे कम से कम दो से तीन मिनट, ताकि अच्छी तरह से कुक हो जाए। इसी तरह हम सभी sooji की रोटियां बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए अब बस लास्ट में हमें बाइंडिंग करनी है। तो बाइंडिंग करने के लिए sooji की रोटी ले लेते हैं पहले, जिसे हमने अभी बनाया है, और हम इसमें डाल देंगे बीचों बीच एक से दो बड़े चम्मच मिक्सचर के। ये देखिए, और चीज़ का मिक्सचर है, जब हम इसे फिर से सेट करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा मेल्ट हो जाएगा और बहुत अच्छा लगेगा। अब ये देखिए हमें इसे इस तरह से फोल्ड करना है। पहले एक साइड से इसे फोल्ड करेंगे, थोड़ा प्रेस करेंगे ताकि मसाले के साथ ये चिपक जाए। फिर दूसरी साइड से भी फोल्ड करके प्रेस करेंगे और इस तरह से हम इसका पॉकेट बना लेंगे। जो sooji का हमने रोटी बनाई थी उसका हम बना देंगे पॉकेट। ये देखिए एक स्क्वायर पॉकेट बन चुका है। इसी तरह हम सारे पॉकेट्स बनाकर तैयार कर लेंगे। बड़े आसानी से तैयार हो जाते हैं और उनका लुक भी बहुत अच्छा लगता है। अब जब हमारे सारे पॉकेट्स बनकर रेडी हो जाएं तब उसी तवे पर हम बिल्कुल थोड़ा सा बटर डालेंगे और हमने जो पॉकेट्स बनाए हैं अब हम इस पर वो डाल देंगे। बस ये लास्ट सर्विंग सर्विंग पॉइंट है, जब हम सर्व करने वाले होंगे तभी हम इसे करेंगे। और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा क्रिस्पी ब्राउन करेंगे और जब तक हम इसे पकाएंगे अंदर वाली चीज़ बिल्कुल मेल्ट हो जाएगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो दोनों साइड से टर्न करते हुए पकाइए। उसके बाद ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है।